20 में एक्जाम को 4 के करना चाहिए लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो एक्षिली चेक ही नहीं कर पा रहे कि उनका लेबल क्या है क्योंकि हम लोग मोग टेस्स सेरी शुरू कर रहे हैं विदान्तू, नीट, मेड़िजी चैनल पर वो भी absolutely free इसमें हम आप लोगों को लिंक देंगे मोग टेस्स का और उसके बाद एक open doubt session भी होगा subject wise तो बस गबराने का नहीं हमारे साथ रहने का क्योंकि दर के आगे जीत है तडा, hi everyone good afternoon, hi everyone good afternoon, good afternoon students, good afternoon vedans, good afternoon, how are you all? कैसे हाब सब? आईये माम, special invitation है माम के लिए ही गाइज, हेलो बेदल्स, तो आप मिल चुके हैं बायो ते बायो हो गया, सूपर बायो ही कुष्भू, ही अशिश, हमें बहुत अच्छे बच्चे थिक रहे हैं जुनों ने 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 लगा लगा लिये है तो वाइस आपके लिए एक हूज अनौंस्मेंट है, जो अब ही अंकिता माम आपको बताने वाली है बायो माम इनको अनौंस्मेंट बायो अनौंस्मेंट यह है के हम ने सूचा है अचली माम का अमेजिग आइडिया था वे थिंकिंग जो बच्चे हमारे चैनल का लोगो है उसी अपनी DP बनाएंगे और एक्रेजी हो जाएंगे और माम को एमेल करेंगे और हम सब को एमेल करेंगे उसमें से एक बच्चे को चांस मिलेगा बैंगलॉर आने का हम समसे मिलने का पार्टी करने का और बेस्ट इंगे इंटार ट्रेप इस पॉंसर भाइ अस यानि आपकी टिकेट, आपकी कैब, आपका होटेल और आपकी पार्टी इस अन अस गाईज क्योंकि हमारा सबसे बड़ा चैनल अब बहुत जली छूने वाला है वान मिलियन को गाईज, राइज तो सबसे पहरें बच्चों को हम थैंक्यों करते हैं जिन्होंने माई DP लगा ली है तुम्हाम देखी अशीष न लगाई, फरहान ने वैशनवी वैशनवी तो तीन बच्चे तो यह देखे और इस वारान, शानतनू जमिला भी गई उपर खुश्बू, वास ओम्या अभिशेक शानतनू उपर से आया बाकी बच्चे क्या कर रहे हो बन चुके इसका हिस साथ, तो गाईज आप क्या कर रहे हो फटाफट से DP लगाओ और बन जाओ, और हो जाओ थोड़े से क्रेजी क्योंकि अंकिताम माम के साथ डांस करने को मिलेगा बिलकुल, हम पागलों के रहे डांस करेंगे और अगर आप चाहें, तो क्या पता आप आप लाइव हमारे साथ क्लास में भी आ सके ओमाइगाद यह तो उस उपसे आप लाइव हमारे साथ तो हमने सुचाँ, क्यों नहोल जाए एक मुकाबला राइव गाइस यह तो आप मसी कितने लोगों कॉंपटेशन में पार्टिपेट करेंगे यह तो बाटल आफ गिंडम्स आने वाले हमारा सेशन जिसमें अंके दा माम और में मिलके खेलेंगे मेंटी, Plant Kingdom और Animal Kingdom तो एक साथ दो चाप्टर हो जाएंगे रिवाइस और हो जाएंगे दोनों Kingdoms हलवार राइव गाइस? हमने क्या सुचा था था इसका? The queens will be battling the kings Yes, absolutely तो गाइस सेशन आप ले जल्दी आने वाले यह सेशन होगा आपका मंडे को तो मंडे को आए क्योंकि इस ताइम पर Battle of Kingdoms चलो बच्छो तयार हो जाओ प्लांट Kingdom अच्छे से बढ़ना मैं तो प्लांट Kingdom को प्रमोट करूँ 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 चलो बच्छो प्लांट बच्छो लेट सार्ट आपका नहीं अच्छो करें आज क्या पड़ेंगे कुछ पड़ेंगे क्या पड़ेंगी तरहां तो हम 12th पेपर सॉल्ट करेंगे यह आप में से कितने बच्छे हैं 12th क्लास में जो इस साल बोर्ड एक्जाम लिखने वाले हैं जल्दी बताइए येस बिल्कुल करण समझ आएगा तो मज़ा आएगा और मज़ा आएगा तो समझ भी आएगा ओके, I can see lot of you are here जो 12 में हैं और इस साल उनका बोर्ड एक्जाम होगा ठीक अराम से question paper discussion होगा और उसके बाद में आपको solution मिल जाएगा on the telegram group ठीक जो neat वाले बच्चे हों उनको हमेशा होता है कि माम ये class हमारे लिए जरूरी है या नहीं आपके लिए जरूरी है क्योंकि ये जो question paper है बच्चों उसमें बहुत सारे चोटे चोटे answers है जो NCRT अंदर से हैं जो आपको नहीं बता होंगे येस धिरेंद्र आप ही बोल रहते कि जल्दी स्टार्ट करो राइट? चलिए लेक्सी एविवान आपके लेक्ट लेक्टे बैच जाओ ताकि कोई तकलीफ ना हो ठीक? येस अच्छा लगता है और जैसे कि अभी गरेव माम बोल के गए वेर बाउट तो रीच वन मिलियन सॉरी उस जादा ही है तो सब्सक्राइब करो के तब ही तो फैमिली भडेगी येस अरी के मिश्री की कहां है साइंस लिखा है साइंस has a solution of साइंस has the solution पर साइंस है ना बाई भी तो साइंस में आती है इतना इस्क्रिमिनिशन नहीं होगा राइट वेक्ट इस हेर और पर वेक्ट आपकर्स आपक्राइब गरेग्ट कोसेश एक रुब में मिल रहे माइक्रोकोसिस येस येस आपकोस ट्वेज भाले बच्चों के लिए हमने स्पेशली एक स्प्रिंट सीरीज की थी तो यू किन आलवेज गो और वाच दोस वीडियोस अन विद दाट हेर इस दा सेक्शन ए तो इस बार बच्चों आपको पता है के CBSC ने पेपर में चेंजिस की है पहले चार सेक्शन आते थे आप पांच आ रहे हैं फर्स सेक्शन इस बाउट MCQs जिसमें पांच क्वेशन है फिर टू मार्क से क्वेशन है अगें फाइफ त्री मार्क के हैं त्री मार्क को डिवाइड कर दिया है एक तो अप्लिकेशन बेज है तीन है के स्टडी और लास्ट में है फाइफ मार्क के तीन क्वेशन येस तो चलिए बच्चों जल्दी बताते जाएए इसका आंसर और विरागे भड़ते हैं एक येस एक्स्प्रेसिघ ग नगाउन फोकस करना है प्लांट पंए प्लांट स्पेसिफिक का जीन फ्म अनदर ória गां़ाणिजम एक और ओर्गाणिजम का जीन लेके प्लांट में एक्स्प्रेस कर दिया तो आंसर क्या होगा Transgenic BT Cotton बच्चों याद रखने एक्जाम्पल ठीक? ठीक है? Question number 2 The phenomenon of formation of new plants New plants जब बनते हैं Without involvement of fusion of gametes बिना gametes के बिना gametes बने New plant बन रहा है Fusion नहीं हो रहा New plant बन रहा है Yes बिलकुल ये board के लिए है और इसका भी आपको PDF मिल जाएगा आप ये ही डाउनलोड कर लो बच्चों ठीक? Okay, we will share this So you can get this The right answer is epomixis कुछ बच्चों ने बोला है Parthenogenesis Parthenogenesis is a fruit है Yes everyone We have a very clear cut idea That Epomixis is in the right answer Formation of a new plant Without any fertilization Fusion नहीं हो रहा है Right? Okay? So we have a lot of questions on the attention I see I see I see के लिए भी बच्चों We will have at least one or two paper discussion Don't worry about that Yes, go, go, go And if you have a focus on the attention I mean I don't know Never want to boost about our channel And the hard work that our teachers are doing But we are looking to look at the question paper analysis So we have to focus on the exam That there are many other options Okay? So we have to choose one option Which one of the following is not an intrauterine device? Intrauterine device मतलब जो यूटरस के अंदर इंसर्ट हो सके Copper T A Like Lipis Loop And Prostosan Are all intrauterine device Whereas option number C Femindo is the external one Okay? Option C is the right answer चली आगे भड़ते हैं अब इसका जो आंसर करेगा I will be so proud के उन्हाने CBSE अच्छे से पढ़ी है जल्दी बताओ Krishna बच्चे पेपर usually medium level का रहता है But you never know कुछ बच्चों को tough लगता है कुछ बच्चों को easy तफ उन बच्चों को लगेगा जो आप नहीं पढ़के जाएंगे अगर आप पढ़के जाएंगे तो आपके लिए पेपर क्या होगा? Easy Okay, I can see lot of you are answering C and that is absolutely correct बच्चों A वाला है हमारा 3 में फिर आगया है B हमारा Jurassic and C आगया टुश भी ठीक है? Okay ऐसे वाले questions बच्चों ऐसे वाले questions आपको neat में भी आते हैं ठीक? ऐसे वाले questions आपको neat में भी आएंगे So, आप ध्यान रखेंगे बिल्कुल प्रियांचू ये भी कोई question है ये भी एक sample paper में ऐसा question है So, बच्चों देखो जज़ मत करो ये आप ही कि भलाई के लिए हो रहा है? Easy है, tough है, अजीब है, अच्छा है वो तो आपके लिए है ना? Yes So, what you have to be doing over here Is no down the question And आप देखिए कि आपको कितना पता है, कहीं आपने कुछ मिस तो नहीं कर दिया है Yes Hello Komal, आरे वा, Komal की DP है आरपिता की DP है Yes चलिए, आगे भड़ते हैं चलिए Let's see Awesome जो बच्चे आँ पर आगे हैं, everyone Let's focus here in the class बहुत कम टाइम है आपके पास में 14th March को आपका exam है, board का और थोड़ा सा focus कर लेते हैं Yes यह पूरा sample paper है ठीक, चलिए Question number 4 Male heterogamety Right Heterogamety जहां पर male के पास में दो अलग तरीके के chromosome होते हैं जल्दी बताइए Heterogamety is a condition in which male produce two types of gamets female produce only one type of gamet male produce only one type of gamet और female produce two types of gamets बच्चो, male के बारे में बाते करें तो female के options तो पहले ही हटा देंगे Yes Male के जब हम बात कर रहे हैं तो female बाले options तो पहले ही हट जाएंगे Yes So option number A हो जाएगा भाई कौन पूछ रहा है 70 marks से paper होता है Yes, it is 70 marks paper ठीक देखिए, male produce two types of gamets Yes, X and Y in humans, right? And male produce only one type of gamet XO ठीक? Okay? Right everyone? Good चलिए आगे भड़ते हैं इसका transcription यह अगे एक और option है बच्चो Right answer is RNA First is methionine which codes for A, U, G Awesome चलिए Right? Nucleotides दिये हैं हमें उसे MRN में construct करना है MRN That is transcription process नहीं तो कोई नहीं बच्चे बस 5 questions किये हैं Right? Come on everyone Yes? Right? See, हां पे क्या होगा? हमें पता है के RNA में U होता है Right? T के जगा पे U होता है So what happened everyone? A will go with U G with C C with G C U A Okay? Everyone Clear? Yes Everyone आभी clear? Okay है इस अब को समझ में आया इस तरीके से आपको Nucleotide को basically इसके जो कोज हम को लिखने के लिए बोला जा सकता है It's easy right? Yes चले Next अब यहां पे बहुत ही जेनरल सा क्वेशन दिया है यहां पे बहुत ही जेनरल क्वेशन दिया है बच्चो मैं पढ़ने ही रही बस मैं इसके important points बढ़ा देती हूँ Basically they are talking about the noise pollution एक बंदा है वो जाता है ठीक है? Government office में जाता है बात करता है pollution की especially noise pollution की और हमें बताना है क्या causes हैं और किस थरीके से हम उसे effect जो होता है वो बताना है basically causes बताने हैं और बताना है kind of pollution क्या बताना है kind of pollution ठीक है तो हमें बता है noise pollution usually haunt से होता है high level पर जो loudspeakers use होते हैं DJ parties में या फिर wedding receptions में उनसे होता है keep on honking like planes उनसे भी बहुत noise pollution होता है train से होता है और यह सब cause करते हैं lot of disturbance in the sleep, mental health and give us the ear pain yes, yes absolutely correct, low efficiency of the working yes, sleepless होती है ठीक है तो बच्चों यह easy question है तो इसको आप अपने words में लिख सकते है next move to the option, sorry question number 8 अब यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा freeze कर दीजिए ठीक, yes 8 PM के बाद DJ नहीं हुजाता है DJ चलिए ओके चलिए everyone जल्दी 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 आजाईए बताएं question number 8 है, रितेश जो है basically रितेश, क्या कर रहा है रितेश? अपने फ्रेंड को बोलता है के अपने फ्रेंड को बोल रहा है के individuals interact करते हैं individually और वो जब ग्रुप में आते हैं they behave like a population community अब आप मुझे बता दीजे इसमें से कितनों को आंसर यह पता है कौन कौन से factors है that accounts for the formation of major biome अब major biome तो बता रहे हैं सब बच्चे ठीक? और आपने question ध्यान से नहीं पढ़ा major biome of India yes, major biome of India बताना है तो दो question दिए बच्चो and it's a question of two marks so पहले का answer क्या हो जाएगा आपकी CBAC में दिया हुआ है if you want I've just written the page number also okay यह आपको मिलेगा बच्चो page number 220 पे ठीक? seasonal variation and the precipitation कितना temperature का variation है और कितनी rainfall है there are two main factors जो बताएंगे the major biome's characteristic features ठीक? और two biomes of India कौन-कौन से है आप था, desert ले सकते है जो राजिस्थान में है tropical rainforest है हमार पास में घाले में right? yes okay चलिए see this is an easy question अब है question number 9 जनेटिक ड्रिफ्ट के ऊपर बचो what is genetic drift और basically वो कैसे help कर रहा है evolution process में we know it कि genetic drift is nothing बट एलील का change होना एलील की frequency change होना और अगर ये एलील की frequency बार बार change होती रही तो we might end up getting a new species अब new species मिल गई तो हमें मिल गए evolution हम justify कर पाएंगे के इसमें हो गया है evolution थोड़े धीरे धीरे changes हो है and then we have a new species ठीक? right? very good so इसको आप अच्छे से maximum बच्चो see 2 marks अ question है maximum you have to write 3 to 4 lines not more than that उसे जादा आपना time waste कर रहे होंगे अगर आप जादा लिखेंगे तो ठीक है दूसरा question है fitness of a population helps in the process of evolution तो यहाँ पर आगे natural selection की थेरी आप mention करेंगे कि अगर एक organism fit है तो आगे reproduce कर सकता है आगे survive कर सकता है अगर वो survive करेगा reproduce करेगा तो आगे variation होगा और variation से evolution yes clear very good it's a natural selection theory yes absolutely correct very good very good very good bochal girl yes absolutely correct yes very good Mukesh yes Tanya yes sample paper है बच्चे पूझा आज मेंटी पर कैसे करेंगे बच्चे थे औरी क्वेस्टन्स है yes चलिये चलिये यह चलिये वेरी गुड okay let's see the question number 10 let's see question number 10 everyone what is a male gametophyte now मुझे पहले बता गो के male gametophyte क्या है everyone tell me जल्दी बताईए अब यह आप मेंटी मेंटी करते रहते यार आप मेंटी थोड़ी न लिखने वाले हो एक्जाम में बताईए कि यह आपका एक्जाम ऑनलाइन हो रहा है पहले तो क्या NEET का या BORD का एक्जाम ऑनलाइन है नहीं है ना आपको theory लिखनी है बच्चो theory ठीक चलिए very good awesome male gametophyte क्या है बच्चो it is pollen grain और मेरे वेदन्स ने सही answer दिया है और अब आपको pollen grain का structure draw करना होगा तो और four important labeling करनी है right so four important labeling कौन कौन सी कर सकते है without thinking anything egzine, entine, vegetative cells and generative cells cytoplasm, nucleus भी कर सकते हो very good rose very good very good yes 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 egzine, entine, germ pole germative cells or vegetative cells आप लिख सकते हैं cytoplasm लिख सकते हैं okay आप सिफ बच्चे इस पोड़ पोलिंग बेसिकली एक सब्समें से जो बना रहा है हमारे एक्जाइन को ठीक चलिए question number 11 और मुझे दिखा था कि इसी बच्चे ने answer भी कर दिया है अब यहां पर पूछ रहे हैं बच्चो number of cells present in these different stages which is blastocyst blastocyst में कितने होते हैं are you she body is 64 style model is 16 16 cells in blastocyst 16 blastocyst है अच्छा फिर मौरुला में कितने होते हैं yes so बच्चों मैं बताते हूँ आपकी cbsc के अगर आप line पढ़ेंगे right cbsc के line अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें mention किया है 8 to 16 cell stage is called as Morula and after that जो भी division हो रहा है development हो रहा है वो हमारा blastocyst में आ जाता है yes so you can write over here 64 and more ठीक Morula is 8 to 16 cell stage ovum एक single cell होगा और zygote after 30 hours of fertilization is बताओ जल्दी से this is what this is 2 right zygote after 30 hours of fertilization fertilization हो गई एक ही nucleus है after 30 hours जब हम थोड़ा movement स्टार्ट करेगा इसमिश से right it will be 2 very good एसे ही पढ़ते रहों बुच्छों यह बारीग बारीग सी details question paper में आपसे पूछ सकते हैं ठीक now question number 12 question number 12 express your views about the increased ozone hole so अब आपको बताना है के ozone hole हो रहा है अब यहां पे आपको बेसिकली लिखना है के क्यू हो रहा है and what we can do so again it's a 2 marks question जादा detail में नहीं जाएंगे ठीक no no it's basically a 3 marks question so you have to assure कि आप इनप information लिख रहे हैं ठीक है चलिये okay how you will deal with the situation of the ozone और आप क्या कर सकते हैं very good I can see lot of you are writing about the CFS very good yes CFS से क्या होता है बच्चों CFS जाते हैं chlorine basically act करता है O3 के एक oxygen molecule के साथ में और वो से break कर देता है and then O3 becomes O2 उससे धीरे धीरे ozone में holes हो रहे हैं yes control के लिए हम क्या करते हैं we have to assure that pollution को काम करें yes yes यह सारुशी उसने specifically पूछा है और आपको पता है हमने पढ़ा था के it is always on the southern pole poles पे जादा pollution जाके accumulate होता है ठीक okay इस सब चीज़े interconnected हैं pollution control less use of the CFCs and of course assuring that we are using the eco-friendly products ठीक है good let's see question number 13 से पहले बच्चों एक important चीज़ आप लुगों के लिए class 12 का crash course चल रहा है अभी भी time है एक महीने से कम time हमारे पास में approximately one month so if you really want to sharpen your skills for your 12th standard everyone a crash course going on with amazing teachers of Vedantu so it's in request if you want to join use this code ANKI and NEET the price is reduced and yeah you will be happy to learn with us चलिये यह steps है इसके बार में दुबारा बता दूंगी if not we are here everyone see here ठीक है now question number 13 अब यह question बच्चों आपकी NCRT के जो text book है strategies वाला plant breeding में जो है different types of wheat and different types of qualities और कौन-कौन से insects or pests उनने infect कर रहे है उस पे है yes जल्दी से पताईए देखिए this is on page number 175 ठीक है page number 175 पर यह आपका table दिया हुआ है and I can seal off your answering let me write it for you as fits okay very good बच्चों बदाते जाओ answer B क्या है yes सानिया अगर आपको chapter समझ में नहीं है बच्चों we have studied this chapter ठीक है हमने पूरी class की है तो you can go and watch those videos very good and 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 यहाँ पर क्या आएगा भिंडी yes clear so बच्चों बस यह importance बता रहे हैं कि आपको tables भी ध्यान रखने हैं ठीक what is important everyone over here कि आपको tables भी याद रखने हैं ठीक good चलिए और मैं यहाँ पर थोड़ा जल्दी पढ़ाऊंगी क्योंकि आप लोग बोर हो जाओगे पहली बात दूसरी बात यहाँ पर से हम discussion कर रहे हैं मैं आपको बता रही हूँ क्या लिखना है क्या नहीं लिखना right you will be getting the solutions तो solutions के tension नहीं आप लोगों को चलिए अब दूसरे पूछ रहे हैं बच्चों आपकी textbook में लिका है pomato a combination a hybridization of a potato and a tomato yes ठीक right everyone यह आपकी textbook में दिया हुआ है yes very good protoplast fusion है we have potato we have tomato combine कर दिया we have pomo tomato right पहला question तो यह होगे आपका how it is produced you can write the process of dramatic hybridization उस technique से हम कर रहे हैं why it is not commercially used क्योंकि of course कौन घाना चाहेगा ऐसा जीब सा fruit अरे वात आन्या yes so the characteristic features of this particular fruit or the crop is not edible we cannot eat it yes very good Megha not have all desired characteristic features very good चलिए awesome question number 14 देखते हैं अब यह तो बहुत लंबा चौड़ा है तो मैं in short बोल देती हूं अब यहां पे आपको थोड़ी सी confusion होगी basically एक biology teacher है मेरी तरह और आपसे class में पूछ लिया कि आपको बताना है palindronic sequence of E. coli ठीक है पहले बच्चे तो पहले आप मुझे यह बता दो कि what is palindronic sequences yes you are a brilliant student साहिल awesome कौन-कौन है brilliant student यहां पे वा नीतो भी है very good okay Tanya, bad boy, Anjali, Arpita शाम refresh कर लो page रुद्र, वीर, आसिफ सभी intelligent बच्चे हैं yes अब यह पता है कहां पे दिया हुआ है on page number बच्चो 196 पे जो diagram दिया हुआ है आपका 196 पे diagram दिया हुआ है जहां पे जो endonucleases enzymes हैं वो DNA को cut कर रहे हैं right उनके next page पे एक sequence भी लिखा हुआ है that is the sequence that is the sequence जो आप लोगो ने लिखा right what is it? it's G-A-A-T-T-C yes 5 to 3 dash and 3 dash to 5 dash तो आप उल्टा लिख सकते हैं उसका अब दूसरा question है इसी में दिखिए 3 questions है it's a 3 marks question one one marks each yes very good Vikas very good Tarnika very good Ashwin, Rudra, Rohan Urmila, Rudra, Kanishka yes चलिए अब इन sequence की क्या help होती है basically these sequence help to cut the DNA at the specific side time waste नहीं होता है the process becomes very smooth ठीक है yes होना and what will be the result अब यह question interesting है बच्चो ध्यान से पड़ो I am moving aside so you can read देखिए why would be the result what if the palindromic sequence specific for the restriction enzyme present more than one at a given strand of DNA एक से जादा है एक बार तो है ही बच्चो अगर एक से जादा है for example यहां पे sequence है और थोड़ा आगे चलके यहां पे भी sequence है तो क्या होगा more cuts होंगे और DNA के बहुत सारे fragments हो जाएंगे right yes it will be cutting at a various side giving us more number of fragments of our DNA very good अंजली, अश्विनी, मान्या, अक्षिता, शर्मा, आयूशी, आरूशी yes चलिए many fragments of DNA absolutely right now question 15 अब यहां पे थोड़ा देख लो this is about the MTP कलम ने question खिया था MTP पे के what is the time period of it we know it is the 12 weeks it is nothing but the 12 weeks right everyone yes 12 weeks is the time right तो अब यहां पे पूचा है our government has intentionally imposed strict conditions for MTP in the country justified by giving suitable reasons three reasons देने है बच्चो तीन reason three marks a question है so it's need three reasons पहला पहला यह के female killing होती है right female pdcides है yes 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 दूसरा जेंडर चेक करते हैं right which is completely illegal yes yes everyone so you can write these points आराम से and first of all the last the important which is a very important point with the safety it is a very and risky procedure okay yes damage the uterus damage the mother health and the fetus health also okay तो यह बहुती strict है this law is very very strict in our country yes yes चलिए अब इसका और option है बच्चो question of 15 का और option है अब यहां पे है assistive reproductive techniques assistive जहां पे हम IVF technology का यूज कर रहे हैं those all of the procedure will come under the assistive reproductive techniques ठीक है ठीक है राइट अब दो conditions दीए हमें पहला जहां पे male partner is suffering from low sperm count sperm count कम है तो क्या होगा we will be doing intracytoplasmic sperm injection right ICSI हम क्या खरेंगी यहां पे ovum के अंदर right ovum will be extracted out in lab conditions and sperms will be there the sperms will be directly injected with the help of a micro needle okay this will be the condition okay artificial insemination नहीं कर रहे हैं because they have specified that the sperm count is less question number 2 a female partner has a blockage in her Philippine tube अब बचोगे को यहां पे एक important सा हिंट दिया है Philippine tube में blockage है तो कोई भी F T वाला technology हम लोग use नहीं कर सकते अरे यह मत लिखो आप गलत answer बोल रहे हो students see Philippine tube is blocked Philippine tube is blocked so यह वह zygote हो यह फिर वह gamut हो दोनों में से कोई भी successful नहीं होगा क्योंकि there is a blockage in the Philippine tube the right answer for this is E T embryo transfer directly embryo will be formed outside the body with the help of in vitro fertilization वह zygote direct ही basically embryo embryo क्योंकि Philippine tube block है तो zygote ट्रावल भी नहीं कर पाएगा directly embryo को ठाके uterus में रखेंगे yes आरे बचो this is very easy you can go and check this out on your text books ठीक आपकी text books में है और बहुत ही अच्छे तरीक से दिया हुआ है okay चलिए very good अग question number 16 तो सबको पता होगा yes question number 16 तो सबको पता होगा okay I can see all of you are saying amazing things yes to improve games energy yes yes to improve the game plan yes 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 immediate energy yes yes very good so I think last question two people have asked about serogacy serogacy में if a mother is not able to produce the ovum and of course if the uterus is incapable of carrying a baby then a female would be going for a serogate mother in which the serogate mother will be carrying the baby for the nine months second ET is embryo transfer just this embryo see zygote or embryo difference zygote is the initial stage jab tak wu morala ban ke blastocyst ban ke uterus pe implant nahin ho jata implantation ke baadi wu embryo banta hai in the embryo transfer embryo directly transfer karengi uterus ke andar okay we have over here now coming back to this question why do athletes and player falls often because they want to increase their game they want to take they need more energy for that they always take these drugs which enhance their performance but eventually degrade their health is ke alawa yaha pere poochha hai what is opnioids bachyo yo to apke cbse mein diya hua hai tex book mein diya hua hai yes see meghha kya ap opa da ki aansher parlo meghha na achchya se bata diya hai yes right ab ye basically drugs hai if used in a very optimum quantity they are good morphine hai heroin hai morphine basically haam bhoat saare patients ko dee rata hai which have the high pain to reduce it but if it's used in a very bad way it can harm your body so you can write this okay now question number 16 17 jaldi bachyo jaldi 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 question number 17 you have to identify a b c right jaldi bata hai hai jaldi all of you yes come on come on come on yes hit the like button everyone hit the like button share with your friends yes yes okay so a is nothing but the condoms b is the copper t c are the implants okay yes everyone can you see over here okay a b c so this is you have to identify them and then you have to write and now out of these a b c which of this prevents std's right which of the one will prevent the std's we know it will be the option a right it is mentioned in our ncrt next question write two three lines about c about the implants implants basically are a combination of progesterone hormone and a combination of estrogen hormone and it can be placed under under the skin okay it can be placed under the skin yes very good aishwarya yes ankit right they are the hormone releasing health yes yes sahil aayenge bachche will do that right chaliyye question number sixteen question number sixteen sorry eighteen you hai hafya are you hafya charge statement di ayay MPo in k basis pay a B T cotton car procedure liqh naha hai simple King In vitro fertilization बच्चे embryo transfer का दूसरा ना Like It's It will be coming under that process only In vitro fertilization एक बहुत बड़ी organization एक बहुत बड़ा group होगे उसके अंदर बहुत है अलग-अलग चीजे ठीक So please don't have that confusing Yes everyone You'll be writing about the BT cotton funda over here यहाँ पे आपको important points यह भी है इनको बस आप frame करके लिख सकते हैं ठीक You'll be You have to write the procedure Okay Khushbu Right चलिए I can see Tanya saying Manjala is also saying Yes Aishwarya absolutely correct Yes Khushbu ठीक Rajesh that is copper tea Yes Yes Himanshu Yes Chalye Chalye Question number 19 Now this is a little confusing Let me see how many of you will be answering this question correct Question number 19 Discovery of log fins is considered as a very significant by the evolutionary biologist Aab log fins abka pata hai na It is believed that the species was extinct But South Africa mein dubara mil gai Evolution chapter mein hai ye Three marks question Yes They usually have the They are the Ancestors of modern frogs Yes Yes Yeh fish thai basically Jho paani mein Aur water mein rahsakte Inke fins thai They used to push them very hard so that they can jump also Right Pehle it is believed that they are extinct now they are back Yes Ancestors of modern frog Toh iske baare mein Aapko teen Important points Rikhani hoonghe You can write a paragraph also And of course This Three marks question Should have at least Four to five lines Teak Iska the Dousra part hai bachho Again from the evolution chapter The link between the Two chamber heart Three chamber heart And the Four chamber heart Ernest Hekil ne Jho Theory di thi Right A theory about the Recapsulation Ontogeny and phylogeny ki Theiori thi Uske basis The Older animals Like the two Chamber heart Three chamber heart Will show similar characteristics Of the Their ancestors And jo humare four chamber heart Woon ki characteristics Show kareenge Yes Okay Again Yeh wala question bachho It is mentioned on the page number 138 Aur Ernest Hekil ki theory hai Woh hai page number 129 peh Yes Akshata absolutely correct Bilkul Akash Teak Yes Chalye Okay Okay Now coming on to the next question Coming on to the next question Animals Ki jho hamne poori study ki thi animal husbandry wali Yaha pae question me hamse ye poochhre ke why it is important and how it is helpful So again thoni theory hai aap log likh sakte hai Thik hai Yes Yes Komal absolutely correct Yes Arushi You can write about All The Animal husbandry Jho Techniques Hamne padi hai Fishery Pottery Dairy Farming Silkworm Etc Etc You can write over here Productivity increase hoti hai Large population ki liye food mil jata hai Clear Yes Very good aishwarya to meet the needs of the population Yes Yes Suryansh Yes Sona Dairy products Suntri's products Yes Bad boy Yes Okay Question number 21 Yaha pae bachcho aapko Batana hai Recombinant DNA ka exam Matlab basically Diagram Right So what you What you have to do over here Yaha pae hume basically E.coli And human cell Basically pooch rhae hainke Human gene Kaise incooperate hota hai Woh batana hai So you will be drawing the Recombinant DNA technique ka Pura flow chart Ya pura diagram Which aapki book mein diya hai Clear And of course You will be writing what Mention the type Achcha this is important Jaldi patau Mention the type of Host Cell Suitable for gene guns To introduce an alien DNA Alien DNA Plants cells ke anddur Insert karne ke liye Kaunsi technique Use karenge Very good And for the animal cells They usually go for the injections Micro injections Okay For the plants They usually go for the gene gun Chalyee Okay Ab yeh thoda sa easy Hota jara hai Question me Pari yaan peh This is a option number D Section D Section D A gya bacho And this section basically Is your case study Yes it is there for the case study Okay Jaldi jaldi Bitaate jaiye Time jara hai bacho Parasites Communism And animism And animism One species is definitely at the negative point And one is completely neutral So iska best example bacho aata hai Penicillin Ki presence mein Bacteria Streptococcus Grow nahi karega Yes nana Yeh example Deh diya bacho Okay Easy peasy Lemon squeezy Bilkul Penicillin ki presence mein Humara jo bacteria Hesterococcus Ho grow nahi karega Very easy example Yad rakhiega Next question iska Ab yehaan peh hai basically Menstrual cycle Yes yehaan peh hai Menstrual cycle And you have to write the points About the uterus Humei changes to hoote hai Right The changes are there in the follicles Hormone level etc But what are the changes A uterus undergo during menstrual cycle Voh lekhna hai Thik hai To yehaan peh bacho Aapko sirp or sirp Yeh jo part hai Iske baare meh lekhna hai Right Yes So aap likhenge First five days Shedding of the Endromatron wall will occur From five to thirteen days It will again Grow in size After fifteen To twenty eight It will get more Thicken To support the baby Right And after that If fertilization is done It will remain It will maintain With the help of a progesterone If fertilization is not done Again it will start the menstrual cycle Yes Yes Bhaadiya hai Chal yeh Okay Aap yeh dhekke toh bachay dher zate hai Ma'am yeh kaisa question aaj aata hai exam mein Dekho yeh Dekho yeh haa peh Right It is all about the genetic codes bacho Basically Aapke textbook mein Salient features diye huye hai Hameare right Salient features of genetic codes Us peh teen question poochhe hai Bahaat easy se Bilkol aditi paper diagram se bharah aise he hai Chal yeh chal yeh Okay So we have these three bacho These three things Code is unambigusious and degenerated Hamei pata hai Right A Kya tuffa specify kar raha hai Aek hi codon Aek amino acid ko Degenerate means Aek code Bhoat saare Aek amino acid ke liye Bhoat saare codes ho saktet hai Thik Yes Jiasse agar aap yehaan peh dhekhenge C Arginine Aek amino acid hai Par uske liye bhoat saare codons hai Thik Okay Good Aur universal codon kaun se hote hai Universal basically All the codons are universal From lower organism to us All of the organisms have the same genetic code Thik Awesome Aur last sab se easy hai They are the stop codons Thik Chalye Ab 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 bicho Yahaan peh joh hai Five marks questions hai Pahela hai Breeding techniques Bata nahi aapko Right Hamei breeding techniques Padhi hai animal kingdom mein Sorry animal breeding Waale Us Pore proper section mein In breeding hai Outbreeding hai Right In breeding Breeding happening in the same population Outbreeding mein Tien چheze thii Outcrossing Outbreeding And artificial fertilization Yes Okay Yes Awesome Bas aapko woh explain kar de na hai Dousra question is Ismae Or HIV virus Ke baare me Ke age Kaisa ho raha hai So there is a diagram in your NCRT Voh draw karke Aap explain kar de na So you are good to go With the marks Phosphorus cycle Bata na hai Or batata na hai Kaisa recycle hooti hai Or mimicry Or camouflage Be difference Bata na hai So woh bhi bhot easy hai Mimicry In example hai Mono Monarch Butterfly Thik hai Camouflage Me aajayga Frogs Yaa You know Gir Gir Jo Humare Color change Kertai Yes Okay So Mimicry Basically Poora Ka poora Body Structure Doosre Animal Ko With the environment Yes So wop Lik sakte hai Last question Everyone Bada hi Interesting sa question hai Yes Aray Aarushi Aayenge Sample paper Baccho Aayenge More sample paper To come More sample paper To come Yes Which solutions Will be there On the telegram Group Thik Toh Aayenge Question papers Bhi Yate Jayenge Okay Ab Yaha Pe Basically Puchhaye True Breeding Ke Baare Me Aap Se Woh Ye Same Cross hai Dai Hybrid Ka 9 is to 3 is to 3 is to 1 Ratio Waala Aur Jovem Batata hai Independent Assortment Right And of Course It is about The Natural Selection Natural Selection Bilkul Himaan Yes Bilkul Himaanchi Thik Okay We at This Everyone Join The Telegram Group Link Aajai Telegram Group Link Pe And of Course With That Everyone Thank You For Staying With Us Throughout The Session It's A Humble Request To All Of You Hit The Like Button Share Share And Subscribe My Vedans Right Yes Umul Next Chapter We are doing Monday On Monday We have A Battle Plant Kingdom And Animal Kingdom Waala Hai Right Uske Laava We will Be Having A Menteon Principal Inhitance Thik Hai So We'll Be Seeing Yes Tarunika Wo I A To Us Class Me Basically B Easy Equation Hai So We'll Not Take Up Over Here In The Other Class Aur Agar A Apko Dekhna Hai To Amrit Sar Nekar Hume A Amne Is Pe Alak Se Videos Buna You Can Go And Check Them Out Te Evolution A Ga In The Evolution We'll Discuss All The Questions Ok Tarunika We'll Do On Monday We'll Be Meeting Chalye We'll Meet On Monday Thank You So Much Thank You All For Being There With Us Keep On Enjoying And Keep On Learning Everyone Come Time Bacha Hai Achhe Marks Chahi Hume Yes Chalye Bye Bye Everyone Bye Bye Aaj Aayenge Bachcho Tension Mat Lo One O'clock Monday Principal Of Inheritance And Variation Commenti Hoga Thiek Chalye Bye Bye